नमस्कार साथियों, आज अंतिम कड़ी है इस श्रृंखला की। मैं आप सभी को इस नवमी के दिन पे हार्दिक बधाई देता हूँ। हमने देखा है कि एक विशेष विचारधारा के लोग देवी के विरुद्ध दुष्प्रचार में कैसे सक्रिय हैं। हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि लेनिन ने, जो कि उसी विचारधारा के एक प्रतिनिधि पुरुष हैं, उन्होंने लिखा था कि we must be ready to employ trickery, deceit, law breaking, withholding and concealing truth. So ये भी वही कर रहे हैं, ट्रिकरी का इस्तेमाल कर रहे हैं, डिसीट का इस्तेमाल कर रहे हैं, झूठ का, प्रपंच का। ये नहीं देखते कि दुर्गा और काली की असल लड़ाई किस बात से है। क्या ये इसलिए है कि जिस तरह से राज्यविहीन समाज का झूठ दिखाने की प्रवंचना करते हुए साम्यवादियों ने दुनिया में सबसे कठोर लौह राजतंत्र स्थापित किए, राज्य के अतिरेक के दृष्टांत प्रस्तुत किए, उसी तरह से महिषासुर और शुंभ निशुंभ ने भी किए थे। सो इन महिषासुरों और अन्य असुरों का राज्यातिरेक इनके लिए कोई विशेष आपत्ति की बात नहीं है, बल्कि उसी के कारण मुझे लगता है कि ये उन्हें अपना सहधर्मा मानते हैं। जैसे उनके यहाँ एक एकल पार्टी है, एक केंद्रीकृत दलतंत्र है, एक लोहे का पर्दा है, कठोरतम सेंसरशिप है, सर्वहारा की तानाशाही के नाम पर तानाशाही के क्रूरतम रूप हैं, वैसा ही सब कुछ महिषासुर का है। सारे संसार और प्रकृति के सारे तत्वों पर कब्जा। अतः महिषासुर का एकाधिपत्य इन्हें गलत नहीं लगता। देवराट इंद्र पूरे जगत पर कब्जा करने की कोशिश नहीं करते, न कभी ब्रह्मा, विष्णु या शिव करते हैं, न कभी महाकाली, महालक्ष्मी या महासरस्वती करते हैं। असुरों को तो इन दो चीजों से पहचाना जा सकता है, एक तो अमर होने का वर मांगना और दूसरे जगत को कब्जाना। एक में वो याचक हैं, दूसरे में सम्राट हैं। एक में चूंकि हजार वर्षों तक तपस्या करने के बाद मांगना पड़ा है, तो दूसरे में जैसे उसी की क्षतिपूर्ति में विकसित हुई एक ग्रंथि है जिसमें सब कुछ को अपनी मिल्कियत में करने की हवस है। वर मिलता है और डर मिट जाता है। bharat में हुए अवतार इसी कारण हुए हैं कि वे अमरता के वर के दुरुपयोग के विरुद्ध लड़ें और साम्राज्यवाद के विरुद्ध लड़ें। ब्रह्मा कभी अमरता का वर किसी दुष्ट को पूर्णतः नहीं देते, बस उसमें एक पतली सी दरार छोड़ देते हैं। अवतार उसमें से निकल आता है और वो एक भरम तोड़ता है, और प्रायः वह भरम असुरों द्वारा किसी को निःशक्त मानने के पूर्वाग्रह से पनपा भरम है। वह पूर्वाग्रह ऐसे ही कायम नहीं हो गया है। पहले शायद वे वर्ग उस शक्तिहीनता, उस असहायता, उस निरुपायता में रहे भी हुए होते हैं। कभी वे नर वानर होंगे तो कभी वे नारी होंगे। जिस जिसको मोनोपोलिस्ट किसी गिनती में नहीं गिनता, उस उससे उससे अवतार की चुनौती मिलती है। दरार से क्या अवतार खंबे से भी प्रकट हो जाता। पूर्वाग्रह जन्म से नहीं मिलता, असुर तपस्या के साथ साथ उसे भी अर्जित करते चलते हैं। इसलिए वह अमरता के वर मांगने के समय ही सामने आता है। अवतार उस अहंकार के बीच में एक संभावना स्वयं के लिए खोज लेता है। वह सिर्फ़ पूर्वाग्रह ही नहीं है जो किसी के विरुद्ध होता है, वह अहंकार भी है जो असुर किसी के विरुद्ध करता है। महिषासुर का अहंकार उसे स्त्री के विरुद्ध करता ही करता है। वो समझता है कि औरत उसका क्या बिगाड़ लेगी, आखिरकार है वह किस खेत की मूली, उसके मापदंड, उसके मानक ही उसका विनाश है। जिसकी भी अवगणना की गई है, जिस किसी की भी कदर्थना की गई है, अवतार वही बन के क्यों चला आता है? यह सिद्ध करने कि वह शक्तिहीन की शक्ति है। तो जैसे देवी महिषासुर के इंपीरियलिज्म के विरुद्ध लड़ी, आधुनिक युग में वो अंग्रेज़ों के इंपीरियलिज्म के विरुद्ध भी लड़ी। बल्कि हर अवतार ने अपने युग के साम्राज्यवाद के विरुद्ध लड़ाई की। अवतार आता है और हमारी आँखें खुलती हैं। अवतार आता है और हमें मुक्त करता है। जिन वर्गों के प्रति सत्ताधिकारियों के भीतर एक भावनात्मक तंद्रा है, एक इमोशनल नमिंग छाई हुई है, वहीं से ये अवतार पनपते हैं। वे उस वर्ग को जैसे किसी पक्षाघात से निजात दिलाते हैं। वे बताते हैं कि अत्याचार के विरुद्ध खड़ा होना पड़ेगा, उनके सामने आना पड़ेगा, अपने अवसाद को रोष में बदलना पड़ेगा। यह होगा कि या तो स्वयं अकेले निकलकर लोग साथ आते गए, कारवां बनता चला गया, जैसे कि राम के साथ हुआ, या फिर यह होगा कि एक देवी में ही सब देवताओं की तेजो प्रभा का वास हो जाएगा, जैसा कि दुर्गा के साथ हुआ। यानी या तो एक से बहुल हो जाए तो साम्राज्यवाद को मिटा देंगे, या फिर बहुलता को एक बना लें तो भी साम्राज्यवाद से लड़ा जा सकता है। चाहे अंबिका हो या काली, उन्होंने अपना साम्राज्य नहीं बनाया, अपना कर्तव्य किया और अंतर्धान हो गई। वे स्टालिन की तरह या माओ की तरह नहीं हो गई कि साम्राज्यवाद से लड़कर खुद साम्राज्यवादी हो गई हों। ऐसे ही राम लंका या किष्किंधा के शासक नहीं बने, वे भी अपना कार्य कर वापस हो गए। तो अब ये जो हम कुछ लोगों की कोशिश देखते हैं, इसे क्या कहा जाए कि ये जो तब के अत्याचारी थे उन्हें आज विक्टिम की तरह पेश क्यों कर रहे हैं? काल के प्रवाह में ऐसी कौन सी औषधि है कि तब के बलात्कारी और लुटेरे आजकल विक्टिम कार्ड खेलने के लिए कुछ लोगों के प्रिय पात्र बन गए हैं? जब कुछ बुद्धिजीवी ऐसा करते हैं तब वे इस बात पर शर्म नहीं, गर्व करते हैं। गर्व कि उन्होंने एक ऐतिहासिक अन्याय का परिशोध किया, लेकिन क्या वाकई ऐसा है? यदि ऐतिहासिक अन्यायों का परिशोधन करना होता तो इन्हें पिछले एक हजार साल का इतिहास याद नहीं आता, जिसकी निर्दयता और अमानुषिकताओं को प्रयत्नपूर्वक छुपाया गया है। इन्हें उन अन्यायों का परिशोध करना है जो स्वयं इनके अनुसार इतिहास नहीं है, काव्य है या पुराण है।
सो ऐतिहासिक अन्याय का परिशोध न कर पाने की कुंठा ही इनके भीतर इस क्षतिपूर्ति को जन्म देती है, जहां वे काव्य कल्पनाओं से छेड़छाड़ करने की डान को एग्जोटिक वीरता दिखाते हैं। उन्हें इतिहास से सच कहें तो भय लगता, इसलिए कभी राम के सामने तन जाते हैं तो कभी दुर्गा के सामने, कभी इनका वैकल्पिक इतिहास लिखने की कोशिश करते हैं तो कभी पराजित की कथा लिखने की कोशिश करते हैं। कथा है तो बदली जा सकती है, कभी कोशिश करें bharat के बाहर की कुछ ऐसी ही कथाएं बदलने की, वो नहीं कर सकते, इसलिए यहीं और यहाँ जवा मर्द बने फिरते हैं। एक धतिशील और अक्षोभ्य मूर्ति के सामने तो निधड़क हुआ ही जा सकता है। जो देवी और देवता को नहीं मानते, बस उन्हीं के सामने इनके देवता कूच कर जाते हैं। अवमानवीकृत हो चुके लोगों के औचित्यकरण के, डीह्यूमनाइज्ड हो चुके लोगों के औचित्यकरण की कलाकारिता है, ये इनका हाई ड्रामा तैयार करती है।
यार Ajay, look at your dad. हम इस उम्र में ऐसे रहेंगे क्या?
बिल्कुल रहेंगे, अगर पापा जैसी सही प्लानिंग की तो।
जैसे कि?
मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलआईसी के जीवन अक्षय में, जो दे रहा है इमीडिएट और guaranteed annuity at regular intervals जिंदगी भर के लिए।
वाह, पर हमें तो इस एज तक वेट करना पड़ेगा ना।
बिल्कुल नहीं, हमने तो अभी इन्वेस्ट किया है एलआईसी के न्यू जीवन शांति में, जो हमें देगा डिफर्ड एन्युटी, मतलब कुछ साल बाद से रेगुलर इनकम।
आई सी।
LIC.
LIC के एन्युटी प्लान्स दे एन्युटी ऑप्शंस और नियमित इनकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी। एलआईसी हर पल आपके साथ।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.